Particle bombardment particle bombardment को हम बायोलिस्टिक्स या फिर gene gun या फिर बायोब्लास्टर या फिर पार्टिकल गन भी बोलते हैं। सो, यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं? एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस और क्या किस तरीके से प्रोसीजर रहता है पार्टिकल Bombardment में उसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप ओवरव्यू देख लीजिए कि हम ये कैसे परफॉर्म करते हैं। सो, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि हमारे पास में एक गोल्ड का पार्टिकल है। तो गोल्ड या फिर टंगस्टन का जो पार्टिकल होता है उसके ऊपर हम डीएनए को डिपॉजिट करा देते हैं। जो भी हमारे डिज़ायर्ड डीएनए है उसको हमने डिपॉजिट कर दिया on the surface of gold particles. अब ये जो पार्टिकल्स होते हैं इनको हम पार्टिकल गन, ये जो हमारी गन है जिसको gene gun बोला जाता है या पार्टिकल गन बोला जाता है, उसमें से हम क्या करते हैं, इसको शूट करते हैं on the plant cells. Plant cells के ऊपर हम ये शूट करेंगे। सो, जो डीएनए डिपॉजिटेड था on the surface of gold particles, अब वो कहाँ चला जाएगा, उन सेल्स के अंदर चला जाएगा। यही चीज़ हमें डिटेल में पढ़नी है। सो, अगर आप एक जीन, जो हमारा ये जो गन थी, gene gun या फिर पार्टिकल गन, अगर हम इसका अंदर से इसको देखें तो वो कुछ इस तरीके की दिखाई देगी आपको। तो यहाँ पे सबसे ऊपर क्या है, आपकी रप्चर डिस्क होती है। ये हमारे पास क्या है, this one is the rupture disc. उसके बाद आपके पास आता है मैक्रो कैरियर। तो ये जो आप रेड कलर की लाइन देख रहे हैं, this red colour line is the macro carrier. और यहाँ पे ये जो ऑरेंज वाले आप पार्टिकल्स देख रहे हैं ये क्या है, गोल्ड के पार्टिकल्स हैं जिसके ऊपर डीएनए डिपॉजिटेड है। सो, ये जो मैक्रो कैरियर्स होते हैं वो क्या करते हैं, ये हमारे जो डीएनए कोटेड गोल्ड पार्टिकल्स हैं उसको होल्ड करके रखते हैं, जिनको कि हम क्या बोल रहे हैं, माइक्रो कैरियर्स बोल रहे हैं। सो, जैसे ये हमारे पास गोल्ड का पार्टिकल है और इसके ऊपर क्या होता है, इस तरीके से हमने डीएनए को क्या कर रखा है, डिपॉजिट कर रखा है। तो ये क्या हमारा डीएनए, और ये डीएनए हमने गोल्ड के जो हमारा पार्टिकल है, ये जो गोल्ड का पार्टिकल है उसके ऊपर हमने इसको डिपॉजिट करा हुआ है। सो, यही चीज़ मैंने आपको यहाँ पे जूम करके दिखा दी है। और ये जो पार्टिकल्स होते हैं ये जो आपका मैक्रो कैरियर है इसको होल्ड करके रखेगा। ये हमारे पास क्या हो गया, मैक्रो कैरियर हो गया, this is macro carrier. उसने क्या कर रखा है, आपके माइक्रो कैरियर को, this is micro carrier, उसको होल्ड करके रखा हुआ है।
ऑल राइट, सो अब हम यहाँ पे देखते हैं जो मैक्रो कैरियर है वो क्या करके रखा हुआ है, होल्ड करके रखा हुआ है किसको, vector DNA coated gold particles को। उसके नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे हमारे पास है स्टॉपिंग प्लेट एंड then हमारे पास यहाँ पर है प्लांट मटेरियल। प्लांट मटेरियल जो भी आपके सेल्स हैं जिनमें कि आपको ट्रांसफॉर्मेशन करनी है वो हमारे पास यहाँ पे प्लांट मटेरियल है, प्लांट सेल्स यहाँ पर नीचे है। सो, जो स्टेप वन होता है वो क्या है, जो मैक्रो माइक्रो कैरियर्स होते हैं उनको इंसर्ट किया जाता है इनटू this apparatus. तो ये जो आपके माइक्रो कैरियर्स हैं, ये जो आपके पार्टिकल्स हैं गोल्ड पार्टिकल्स जो कि डीएनए से कोटेड हैं, इनको लोड किया जाता है अपरेटस के अंदर। अब सेकेंड स्टेप में क्या होता है कि ये जो रप्चर डिस्क है, ये जो आपकी रप्चर डिस्क है, यहाँ पे ये जो रप्चर डिस्क है वो टूट जाती है। जैसा कि आप देख सकते हो ये रप्चर डिस्क टूट जाती है। जैसे ही यहाँ पे ये टूट जाएगी तो आपका जो यहाँ पे ये जो मैक्रो कैरियर था वो क्या हो जाएगा, मूव करने लग जाएगा। मैक्रो कैरियर क्या करने लग जाएगा, मूव करने लग जाएगा, नीचे मूव करने लग जाएगा। अब जैसे ही वो नीचे यहाँ पे मूव करेगा तो आप देख रहे हैं कि स्टॉपिंग प्लेट है, ये हमारे पास क्या है, स्टॉपिंग प्लेट। अब स्टॉपिंग प्लेट में आप पोर्स देख रहे हो, तो मैक्रो कैरियर क्योंकि उसका साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, ये जो साइज़ है मैक्रो कैरियर का वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, तो ये स्टॉपिंग प्लेट जो है उसको रोक देती है, ये उसके पास थ्रू नहीं हो पाता, उसमें से पास नहीं कर पाता। लेकिन जो आपके माइक्रो कैरियर्स थे यानी कि गोल्ड पार्टिकल्स जिस पे कि हमने डीएनए को डिपॉजिट कर रखा था, वो छोटे साइज़ के थे, तो वो इसके में से निकल जाते हैं इन पोर्स में से। सो स्टॉपिंग प्लेट ने क्या कर दिया, जो मैक्रो कैरियर था उसको स्टॉप कर दिया। एंड जो आपके माइक्रो कैरियर्स थे वो कहाँ आ गए, अंदर आ गए। सिर्फ जो माइक्रो कैरियर्स आप देख रहे हो, सिर्फ जो माइक्रो कैरियर्स हैं वो कहाँ आ गए, अंदर आ गए। अब ये क्या करेंगे, जो आपका प्लांट मटेरियल है, यहाँ पे जो आप देख रहे हो कि आपका जो प्लांट मटेरियल है ये उसके अंदर पेनिट्रेट कर जाएंगे। ये पार्टिकल्स क्या करेंगे, उनके अंदर पेनिट्रेट कर जाएंगे। एंड जैसे कि हमें पता है कि ये जो आपके गोल्ड के पार्टिकल्स थे उस पे हमने डीएनए को डिपॉजिट करा हुआ था, तो ये डीएनए भी क्या चला जाएगा, उन प्लांट सेल्स के अंदर चला जाएगा। सो डीएनए जो है वो भी क्या चला जाएगा, प्लांट सेल्स के अंदर चला जाएगा एंड इंटीग्रेट हो जाएगा within the genome of the plant cells. So this is how transformation occurs through this method. अब ये जो पार्टिकल Bombardment की जो टेक्निक है, it was first introduced in 1987 and it has been successfully used for the transformation of many cereals like rice, wheat, maize के लिए इसको यूज़ करा जा चुका है सक्सेसफुली।
सो, आप इस डायग्राम में भी देख सकते हो किस तरीके से Gene gun से हमने क्या किया, यहाँ पर शूट करा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रप्चर डिस्क जो है वो टूट जाती है। जैसी रप्चर डिस्क टूटती है तो जो मैक्रो कैरियर है वो रिलीज़ हो जाते हैं। फिर हमारे पास क्या आती है, स्टॉपिंग डिस्क आती है जो कि रोक देती है हमारे माइक्रो मैक्रो कैरियर्स को, जो सिर्फ माइक्रो कैरियर्स हैं, जो आप रेड कलर के पार्टिकल्स देख रहे हैं, which are the DNA coated gold particles, वही जो है स्टॉपिंग प्लेट से नीचे आ पाते हैं एंड वो फिर फाइनली कहाँ पहुँच जाते हैं, टारगेट प्लांट सेल्स के ऊपर, और फिर वहाँ पे जो डीएनए है वो उनके अंदर रिलीज़ कर दिया जाता है सेल्स के अंदर। So DNA and gold particles को हमने क्या किया, जो डीएनए था उसको हमने डिपॉजिट कर दिया ऑन the gold particles. उसके बाद में जो गोल्ड पार्टिकल्स थे उनको Gene gun में लेके हमने शूट करा on the desired plant cells, जो भी हमारे टारगेट सेल्स थे। एंड फिर ये जो पार्टिकल्स होंगे वो पेनिट्रेट कर जाएँगे into the membrane of the plant cells and they will deliver the DNA to the cells. Now let's discuss about the factors affecting the particle bombardment. तो क्या फैक्टर्स होते हैं जो कि इस प्रोसेस को अफेक्ट कर सकते हैं? तो सबसे पहला है नेचर ऑफ माइक्रो पार्टिकल। आप किस तरीके का माइक्रो पार्टिकल यूज़ करते हो? तो हम गोल्ड का या फिर टंगस्टन या फिर प्लैटिनम का यहाँ पर यूज़ करते हैं as a micro particle to carry the DNA. उसके बाद नेचर ऑफ टिश्यू और सेल्स, जो टारगेट सेल है वो आप किस तरीके का ले रहे हो, प्लांट सेल जो टारगेट सेल है उसका नेचर क्या है, so that should be capable of undergoing divisions, उसको हम सूटेबल मानते हैं। For example proliferating embryonic tissues. उसके बाद आप कितने अमाउंट में डीएनए को डिपॉजिट कर रहे हो, जैसे मैंने आपको बताया था कि ये जो गोल्ड का पार्टिकल है इसके ऊपर हम डीएनए को डिपॉजिट करते हैं। सो, ये डीएनए आप कितने अमाउंट में डिपॉजिट कर रहे हो। अगर आपने बहुत कम डीएनए यूज़ किया है तो जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो लो होगी, लेकिन अगर आपने too much of DNA use किया है, टू मच ऑफ डीएनए आपने यूज़ किया है, so that can result into high copy number and rearrangement of transgenes. So ना तो आपको ज़्यादा लेना है डीएनए, ना ही कम लेना है, आपको एक बैलेंस्ड अमाउंट में लेना है, एक ऑप्टिमम अमाउंट में लेना है अगर आपको प्रॉपर ट्रांसफॉर्मेशन करानी है तो। फिर है इन्वायरमेंटल फैक्टर्स जैसे टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, फोटो पीरियड। सो ये सारे क्या करेंगे, जो हमारा टारगेट प्लांट मटेरियल है उसकी फिजियोलॉजी को इन्फ्लुएंस करेंगे, दस हमारा जो डी Gene Transfer है उसके ऊपर भी अफेक्ट आएगा।
Now particle bombardment ये जो टेक्निक है इसके कुछ एडवांटेजेस हैं और कुछ लिमिटेशंस हैं। advantage क्या है कि ये जो Gene Transfer टेक्निक है वो काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंटली की जा सकती है in the organise tissues, high efficiency and it is applicable to almost all the plants. उसके बाद लिमिटेशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये जो टेक्निक है इससे क्या हो सकता है, production of high transgene copy number. अगर आपने Bombardment की वेलोसिटी को कंट्रोल नहीं किया कि आप किस स्पीड से उनको शूट कर रहे हो उन पार्टिकल्स को, अगर आपने बहुत ज़्यादा वेलोसिटी से उनको शूट किया है, सपोज़ ये हमारी, अ, जो है gene gun थी, this was our gene gun, ठीक है, इस gene gun से आपने क्या किया, बहुत ही स्पीड से गोल्ड पार्टिकल्स को शूट किया, तो उससे क्या हो सकता है कि जो आपके प्लांट सेल्स थे, ठीक है, जो ये हमारे प्लांट सेल्स थे वो उन पे क्या हो सकता है, डैमेज आ सकता है। उनमें क्या आ सकता है, जो हमारे टारगेट, जो टिश्यू था या टारगेट जो प्लांट सेल था उसमें डैमेज आ सकता है अगर आपने हाई वेलोसिटी से इनको शूट किया तो। Sometimes this technique can lead to undesirable chimeric plants का भी जनरेशन हो सकता है। So that's all for today. Next video के अंदर हम डिस्कस करेंगे polyethylene mediated Gene Transfer के बारे में and, uh, also micro injection and lipofection. Electroporation हम ऑलरेडी कर चुके हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। So that's all for today and अगर वीडियो हेल्पफुल रहा तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें and if you are new to the channel don't forget to subscribe for more updates. Thank you and have a great day.